तो आज के Extreme Rules के अंदर जो मेन इवेंट के अंदर हमने मैच देखा था Roman Reigns versus Demon Finn Balor का, और उस मैच की जो एंडिंग हमने देखी, यहाँ पर काफ़ी सारे लोग सोच रहे हैं क्या यहाँ पर फिन बैलर से कोई बॉच हो गया, लास्ट में बॉच एंडिंग हमें देखने को मिली, या फिर WWE ने इस चीज़ को पहले से प्लान करा था। तो इसके बारे में हम डिटेल में कुछ बात करने वाले हैं कि इसके पीछे का क्या रीज़न था, क्यों यहाँ पर Demon Finn Balor हार गया, और मतलब जो हमने देखा था बॉच हो गया था, रोप्स यहाँ पर टूट गई थी, तो उसके पीछे यहाँ पर किसका हाथ था, क्या यहाँ पर Roman Reigns के ग्रुप के अंदर, फैक्शन के अंदर कोई यहाँ पर न्यू मेंबर आने वाला है या फिर फिन बैलर का कोई अपोनेंट है। तो काफ़ी कुछ बात करने के लिए तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना और लाइक ज़रूर कर देना। तो गाइस फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखो सबसे पहले तो यहाँ पर हम बात करते हैं क्या फिन बैलर से यहाँ पर लास्ट में कोई बॉच हो गया था, मतलब क्या हमें एक बॉच एंडिंग देखने को मिली। तो देखो जहाँ तक मुझे लग रहा है, मुझे यहाँ पर चीज़ें समझ में आ रही हैं, बॉच एंडिंग तो यहाँ पर ये थी नहीं। WWE ने इस चीज़ को पहले से यहाँ पर प्लान करके रखा था, क्योंकि WWE की जो रोप्स होती हैं रिंग की या फिर कोई सी भी चीज़ की हम बात करें, वो काफ़ी है ना पहले से WWE उन सारी चीज़ों को चेक करती है। ऐसा नहीं है कि वो आराम से मतलब ऐसी होती हैं, लूज़ होती हैं और यहाँ पर रिंग के अंदर सुपरस्टार पहुंच जाते हैं परफॉर्म करने, इन सारी चीज़ों को पहले से चेक किया जाता है। तो ऐसा तो नहीं था कि वो पहले से रोप्स यहाँ पर मतलब पहले से कमज़ोर थी तो यहाँ पर फिन बैलर के उस पर चढ़ते ही वो यहाँ पर टूट गई, ऐसा यहाँ पर बिल्कुल नहीं था। WWE ने इस चीज़ को यहाँ पर पहले से प्लान किया था, और क्योंकि यहाँ पर हमने पहले देखा था Roman Reigns ने यहाँ पर स्पेयर लगा दी थी फिन बैलर को रिंग साइड पे थ्रू the barricade, तो WWE ने यहाँ पर उसी टाइम पे इन सारी चीज़ों को करा था जब हमने देखा था फिन बैलर की यहाँ पर रेड लाइट आ गई थी और यहाँ पर जो हार्ट बीट हमें सुनाई दे रही थी, तो सारी जो कह सकते हो ना सारा जो ध्यान है हमारा वहाँ पर चला गया था, और रेड लाइट के अंदर ही बाद में वो मैच हमें देखने को मिला था और हम देख रहे थे वहाँ पर थोड़ा धुआं टाइप का भी आ रहा था। तो WWE ने उसी दौरान इन सारी चीज़ों को वहाँ पर प्लान कर दिया और रोप्स वहाँ पर यहाँ पर टूट गई थी। और उसके बाद ही हमने देखा Roman Reigns ने यहाँ पर स्पेयर लगाई फिन बैलर को और यहाँ पर उन्होंने इस मैच को जीत लिया। तो WWE के पास यहाँ पर इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं था कि यहाँ पर वो किस तरीके से यहाँ पर इस मैच का रिजल्ट निकालते, क्योंकि Roman Reigns अभी अपना यूनिवर्सल टाइटल हारने वाले नहीं थे और Demon Balor को भी उनको किसी ना किसी तरीके से यहाँ पर प्रोटेक्ट करना था, एकदम यहाँ पर वो उनको क्लीन हरा नहीं सकते थे। इस वजह से WWE ने इस टाइप की यहाँ पर कुछ एंडिंग दिखाई। और क्योंकि यहाँ पर ये मैच एक Extreme Rules मैच था तो डिस्क्वालिफिकेशन वगैरह इसमें होती नहीं, और ना ही WWE यहाँ पर नो कॉन्टेस्ट वगैरह दिखाना चाहती थी, ब्रॉक लेसनर यहाँ पर थे नहीं, तो इस वजह से यहाँ पर WWE ने इस टाइप की कुछ एंडिंग दिखाई। और नो कॉन्टेस्ट अगर यहाँ पर हो भी जाता किसी ना किसी तरीके से तो आपको पता ही किस टाइप से यहाँ पर फैंस रिएक्ट करते, क्योंकि हमने पहले भी देखा है जो बड़े बड़े मैचेस होते हैं WWE उनमें डिस्क्वालिफिकेशन कर देती है, फिर WWE को किस टाइप का यहाँ पर नेगेटिव रिएक्शन मिलता है। तो WWE ऐसा करना नहीं चाहती थी, इस वजह से उन्होंने इस टाइप की कुछ रोप्स वाली एंडिंग दिखाई, जो कि हम बोल सकते हैं यहाँ पर काफ़ी हद तक सही है, क्योंकि इसके अलावा WWE कुछ और क्या ही दिखा सकती थी, क्योंकि उनको Roman Reigns को तो यहाँ पर जितानी था और टाइटल यहाँ पर रिटर्न करवानी था। लेकिन यहाँ पर जब हम देख रहे थे Roman Reigns ने भी यहाँ पर पिन कर लिया था Demon Balor को, और Roman Reigns की भी आप अगर रिएक्शन देखो आपको याद हो तो Roman Reigns को भी यहाँ पर बिलीव नहीं हो रहा था, उनको भी यहाँ पर पता नहीं था कि यहाँ पर हो क्या गया।
ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर वो गॉड को यहाँ पर thank you बोल रहे हैं, मतलब ऊपर हम देख रहे थे रोमन रेंस ऊपर देख रहे थे और शायद वो यहाँ पर thank you वगैरह बोल रहे थे कि पता नहीं मुझे कि यहाँ पर किसने आज बचा लिया, लेकिन मैं यहाँ पर डीमन से बच गया। तो रोमन रेंस के भी यहाँ पर जो रिएक्शन थे वो काफ़ी है ना कह सकते हो शॉकिंग थे, उनको भी यहाँ पर पता नहीं था कि मतलब अभी यहाँ पर क्या हो गया। और उसके बाद रोमन रेंस का यहाँ पर कुछ रिएक्शन भी निकल के आता है, जहाँ पर ट्विटर के ऊपर उन्होंने इस फोटो को डाला है और यहाँ पर वो बता रहे हैं कि यहाँ पर वो सबसे ऊपर हैं। तो रोमन रेंस को भी यहाँ पर पता नहीं था कि यहाँ पर लास्ट में हुआ क्या, लेकिन हमने देखा जैसे तैसे उन्होंने यहाँ पर अपनी चैंपियनशिप को रिटर्न कर लिया। और रोमन रेंस का भी यहाँ पर हमने देखा कि उन्होंने डीमन बैलर को हरा दिया और मेन रोस्टर के ऊपर यहाँ पर जो उनकी स्ट्रीक चल रही थी वो अनडिफीटेड थे, वो यहाँ पर स्ट्रीक टूट चुकी है। तो कुछ लोग यहाँ पर ये भी सोच रहे होंगे कि यहाँ पर डीमन बैलर की स्ट्रीक क्यों तोड़ दी, क्यों यहाँ पर क्लीन हरा दिया यहाँ पर रोमन रेंस ने बैलर को, WWE कुछ भी यहाँ पर दिखा सकती थी, लेकिन यहाँ पर WWE इस टाइम पे जो रोमन रेंस की बुकिंग है ना वो एक अलग ही लेवल पे यहाँ पर कर रही है और उनको यहाँ पर WWE एक ऐसा सुपरस्टार दिखा रही है, एक ऐसा गॉड दिखा रही है जिनको यहाँ पर कोई हरा नहीं सकता। मतलब उनको फ़र्क नहीं पड़ता कि उनके सामने चाहे जॉन सीना आ जाए, एज आ जाए, डीमन ही क्यों ना आ जाए, लेकिन यहाँ पर इस बंदे को कोई रोक नहीं सकता। रोमन रेंस यहाँ पर अनडिफीटेड रहेगा, वो अपना टाइटल का रेन कंटिन्यू करता रहेगा, उसको यहाँ पर कोई हरा नहीं पाएगा। तो रोमन रेंस की इस टाइम पे जो बुकिंग है वो एक अलग ही लेवल पे यहाँ पर चल रही है। तो WWE ने इस वजह से डीमन बैलर को भी हरवाया कि उनके सामने भाई किसी भी सुपरस्टार को आप लेके आ जाओ, डीमन ही आ जाए चाहे बीस्ट आ जाए, रोमन रेंस नहीं हारने वाला। और इन सारी चीज़ों को WWE प्लान करिए एक रोमन रेंस के बड़े मैच के लिए, जो कि हम बात करते हैं रॉक के साथ उनका आएगा, तो वहीं के लिए सारी चीज़ों को प्लान किया जा रहा है। इस वजह से यहाँ पर रोमन रेंस के सामने जितने भी अपोनेंट आ रहे हैं वो सारे ढेर होते जा रहे हैं और रोमन रेंस को यहाँ पर कोई हरा नहीं पा रहा है। तो रोमन रेंस को आज का ये वाला मैच जीतना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था उनके कैरेक्टर के लिए और जो उनका अभी गिमिक चल रहा है, स्टोरी चल रही है, उसके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। और अब जो उनका मैच आएगा ब्रॉक लेसनर के साथ, उसको देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा, क्योंकि उनके सामने है ब्रॉक लेसनर जिन्होंने यहाँ पर अंडरटेकर की स्ट्रीक को तोड़ा है और यहाँ पर है रोमन रेंस जिन्होंने यहाँ पर बैलर की स्ट्रीक को तोड़ा है। तो अब जो इनका मैच होगा क्राउन जूल के अंदर, जो इनका क्लैश होगा, इनकी स्टोरी जाएगी, उसको देखने में काफ़ी ना मज़ा आएगा। तो रोमन रेंस का काफ़ी ना ज़रूरी था यहाँ पर डीमन बैलर की स्ट्रीक को तोड़ना और कह सकते हो काफ़ी ना सही है, क्योंकि यहाँ पर रोमन रेंस ने डीमन बैलर को हराया। यहाँ पर कोई ऐसा नहीं कि किसी हॉल ऑफ फेमर ने आके हरा दिया हो, किसी बड़े लेजेंड ने आके किसी आज के सुपरस्टार को हरा दिया, और रोमन रेंस एक ऐसा सुपरस्टार है जो कि यहाँ पर फ्यूचर है WWE का। तो मेरे हिसाब से तो यहाँ पर ये डिसीजन काफ़ी सही था। इतना यहाँ पर मैं इसके ऊपर ज़्यादा रिएक्ट नहीं करूँगा कि यहाँ पर डीमन बैलर हार गए तो WWE ने ऐसा क्यों दिखाया, क्योंकि पहले एनएक्सटी के ऊपर तो उनकी स्ट्रीक टूट ही चुकी है जो कि समोआ जो ने तोड़ दी थी। तो यहाँ पर रोमन रेंस ने हराया, तो इसके ऊपर हमें ज़्यादा कुछ रिएक्ट करना नहीं चाहिए। अब अगर हम इसके पीछे थोड़ा और जाएँ कि WWE अगर इस स्टोरी लाइन को दिखाना चाहती है, इसके पीछे का रीज़न अगर हमको देना चाहती है, तो इसके पीछे हमें क्या क्या देखने को मिल सकता है। तो देखो, अगर यहाँ पर डीमन फिन बैलर का या फिर हम फिन बैलर की यहाँ पर बात करें उनका अगर यहाँ पर कोई नया चैलेंजर WWE ने ढूंढ लिया है, कोई दूसरा अपोनेंट WWE ने ढूंढ लिया है, तो वो WWE यहाँ पर दिखा सकते हैं कि उसने यहाँ पर कुछ रोप्स वगैरह के साथ छेड़खानी करी और यहाँ पर डीमन बैलर अपना मैच हार गए। तो फिन बैलर का यहाँ से दूसरा अपोनेंट आ सकता है और उसकी फ्यूड यहाँ पर इसी स्मैकडाउन से हमें स्टार्ट होती हुई दिखाई देगी। और WWE स्मैकडाउन के अंदर भी इन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकती है, फिन बैलर आके एक्सप्लेन कर सकते हैं या फिर Roman Reigns भी आके इसके बारे में बात कर सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर उनके मैच की एंडिंग हुई। या फिर इसके पीछे का एक और मुझे रीज़न लगता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि Roman Reigns के भी लास्ट में जो रिएक्शन थे उनको भी यहाँ पर पता नहीं था कि यहाँ पर लास्ट में हुआ क्या, और ऐसा लग रहा था कि वो गॉड को यहाँ पर thank you बोल रहे थे। तो मुझे यहाँ पर इसके पीछे का एक और रीज़न लगता है कि क्या पता शायद WWE यहाँ पर Roman Reigns के फैक्शन के अंदर एक और कोई मेंबर को यहाँ पर ऐड करने वाली हो और उसी ने यहाँ पर Roman Reigns की हेल्प करी। अभी यहाँ पर मैं रिसेंट आपको बताऊँ तो यहाँ पर WWE ने जो ऊसोस के एक और ब्रदर हैं उनको यहाँ पर साइन करा है, तो क्या पता WWE जो फैमिली वाली हम देख रहे हैं Roman Reigns की स्टोरी लाइन चल रही है, उनका पूरा फैमिली का ग्रुप यहाँ पर चल रहा है, तो उसी फैमिली के अंदर उनके एक और फैमिली मेंबर को WWE ऐड करना चाह रही हो। इसके पीछे मैं ज़्यादा नहीं जाऊँगा क्योंकि ये कुछ कंफर्म न्यूज़ नहीं है, मुझे यहाँ पर जो लग रहा है वो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। तो ऐसा भी WWE कुछ दिखा सकती है कि Roman Reigns की किसी ने हेल्प करी और वो उनका एक और यहाँ पर फैमिली मेंबर ही निकले। तो ये सारी चीज़ें तो हमें इस वीक के स्मैकडाउन में पता चल जाएंगी, वहीं पर हमें पता चलेगा WWE क्या एक्सप्लेन करती है चीज़ों को, WWE इसके पीछे का रीज़न देती है या फिर नहीं देती। तो स्मैकडाउन को हमको वेट करना होगा। काफ़ी सारे लोग ये भी सोच रहे थे कि शायद यहाँ पर फील्ड आने वाले हैं, फील्ड ने यहाँ पर कुछ लास्ट में करा जिसकी वजह से बैलर अपना मैच हार गए। तो फील्ड का देखो मैं बताऊं तो मुझे तो चांस लगता नहीं है, लेकिन अगर फील्ड आ रहे हैं और फील्ड और डीमन की WWE फ्यूड प्लान कर रही है तो भाई इससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता। मैं तो भाई इसके लिए एक्साइटेड ही रहूँगा, लेकिन फील्ड का यहाँ पर मुझे चांस लगता नहीं है। बाकी आपको क्या लगता है लास्ट में ऐसा क्या हुआ, कौन था इसके पीछे, किसका हाथ था, आपको भी जो भी लग रहा है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको इस चैनल के ऊपर ऐसी कुछ कमाल की इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। तो आज फिर तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, अपने परिवार का। तब तक के लिए मैं कहता हूँ गुड बाय।